हेलो नमशकर कैसी है आप सब स्वागत है आपका मेरी चैनल में गर्मियो का मौसम आ गया है तो मैंने सोचा क्यों ना घर पे ही आईस्क्रीम बनानी जाए बहुत ही सूपर सॉफ्ट क्रीमी क्रीमी हमारी आईस्क्रीम बन के तयार होगी जिए कि रही सिर्फ दूठ थी स्कीं को जरूर है बहुत पसंद आप ऐसे बनाना भी बहुत असान है तो इस के लिए देखे हमें क्या चाहिए हमने आपे लिये दो केले और एक पैकेट हमें आपे ओरियो बिस्कित का ले लेंगे केले के भी हम छोटे चोटे पीस कर लेंगे और और लोग स्किट को भी हम तोड लेंगे और दोनों को हम यहां पर ग्राइंडर जार में डाल लेंगे क्योंकि हम ग्राइंडर जार में ही मिक्स आइस्क्रीम का बैटर त्यार करेंगे तो आप डायरेक्ट ग्राइंडर जार में इस्टियों नहीं डाल दे तु देखे हम इने बहुत अच्छा सी ग्राइंड बन के तयार हो गया अब यहां पर एक कंटेनर ले लेते हैं और इस कंटेनर में हम यह पर आइसक्रीम का बैटर डाल देंगे तो देखे कितना आसान है यह आईस क्रेम बनाना सिर्फ दो मिनट में बनके तयार हो गया आईस क्रेम का बैटन हमारा तो अब हम इसे से अच्छे से सैट कर लेते हैं और ओपर से धकन लगा लेंगे और फ्रीज में हम इसे कम से कम फ्रीजर में पूरी रात रहने देंगे या पांस तिशे गंटे रहने दें तो यह बहुत ही अच्छी हाए और इसकुर। तो देखे कितनी सूपर सॉफ्ट बन के तयार होगी है आप इसे एर टाइट कंटेनर में रख सकते हैं आइस क्रीम को अगर आपके पास एर टाइट कंटेनर नहीं है तो आप उपर से बोल के उपर से किसकोई प्लास्टिकी पनी लगा दे या फॉयल पेपर से कवर कर ले तो और आपके आइस क्रीम बहुत अच्छी जमेंगे और इसे में आईस क्रिस्टल बिल्कुल नहीं जमेंगे तो देखे अवं इसे बोल में सर्ट कर लेता है तो बहुत ही सूपर सॉफ्ट और क्रीमी-क्रीम हमारी आइस क्रिम बन के तएज़ें तो आप इसे जरूर मनाई और तो देखें कितना असान है बनाना तो मार्केट सी क्या लाना आप घर पर ही आइस क्रीम बना सकते हैं मैंने वैसे भी बहुत सारी आइस क्रीम बनाई हुए are ताजे ताजे फलो की भी बनाई हुए तो आफ वीडियो पर जाके चेक कर सकते हैं तो यह रही मेरी आज की रेसिपी आपको कैसी लगी आप मुझे जरूर बताईएगा अगर रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले मैं मिलूंगे आपको अगली ही कैसी नई रेसिपी के साथ तब तक लिबाई टेक केर